Hello and welcome friends, मैं हूं आपकी होस्ट अंकिता भार्गव और आपका स्वागत करती हूं इस खास सीरीज में जो Diabetes अवेयरनेस पर आधारित है, जिसका नाम है reversing diabetes the scientific way. दोस्तों, आंकड़ों पे अगर गौर किया जाए तो ये पता चलता है कि लगभग हर एक घर में Diabetes पहुंच चुकी है। सवाल ये उठता है कि इसका कारण क्या है। कारण ये है कि हम Diabetes के प्रति जागरूक नहीं हैं। हम ये नहीं जानते हैं कि हमारे Lifestyle में क्या सही है, क्या गलत है। वेल, इस सीरीज़ का, इस एपिसोड का मकसद ही ये है कि Diabetes से रिलेटेड हर एक जानकारी आप तक पहुंचे, ताकि आप बने जागरूक, ताकि आप Diabetes को कंट्रोल कर सकें, Diabetes को रिवर्स कर सकें। और हमारे इसी मिशन में हमारे साथ हैं famous lifestyle doctor and diabetologist doctor Gaurav Sharma.
Doctor Gaurav Sharma, आप देश के मशहूर Lifestyle Doctor और डायबिटोलॉजिस्ट हैं। Diabetes और Lifestyle के ट्रीटमेंट में आप क्रांति के प्रणेता हैं। आपने 10 साल Diabetes और उससे जुड़ी प्रॉब्लम्स के बारे में रिसर्च की और दुनिया को दिया एक ऐसा प्रोडक्ट जो आज Diabetes के लिए बहुत ही कारगर सप्लीमेंट माना जाता है, डायबेट प्लस।
दोस्तों, आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं Doctor Gaurav Sharma. तो चलिए मिलते हैं और उनका स्वागत करते हैं। Doctor Gaurav, Cae World TV studios में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you very much Ankita.
जैसा कि आप जानते ही हैं कि एक ख़ास सीरीज़ है जहां हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से Diabetes को रिवर्स किया जा सकता है, उस पर कंट्रोल पाया जा सकता है।
जी।
पर शुरू करने के पहले दोस्तों, आपसे ये बताना ज़रूरी समझती हूँ कि ये एक डायरेक्ट डायल इन शो है, जिसका मतलब है कि आप हमें कॉल कर सकते हैं और यहीं पे हमारे डॉक्टर साहब से बात कर सकते हैं। अगर आपको Diabetes है और आप जानना चाहते हैं कि इसका उपाय क्या है, उपचार क्या है, ट्रीटमेंट क्या है, तो यही तो आपका गोल्डन चांस है। फ़ोन उठाइए और मिलाइए अपनी खुशियों का नंबर। हमारा नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है। चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं हमारा ये एपिसोड। डॉक्टर गौरव, अक्सर ये पाया जाता है कि जिन लोगों को Diabetes है वो एक या दो या तीन तरह की दवाइयाँ रोज़ खाते हैं। अगर ऐसे में किसी को कोई बीमारी हो जाए, फीवर हो जाए वायरल या किसी और तरह का कॉमन कोल्ड हो जाए, तो कुछ दवाइयाँ इंटरफेयर करती हैं Diabetes दवाइयों के साथ में। तो ऐसे में डायबिटिक पेशेंट्स को बीमार होने पे क्या करना चाहिए?
जब हम बीमार पड़ते हैं तो Viral Infection के अंदर अगर आपने एंटीबायोटिक लिया तो वो समझदारी नहीं है, सेकेंडरी इन्फेक्शन के लिए दिया जाता है। और वायरस के जो इन्फेक्शन होते हैं यूजुअली चार पाँच दिन में सबसाइड कर जाते हैं। लेकिन क्यों मैंने एंटीबायोटिक का नाम लिया? क्योंकि काफ़ी सारे लोग पेट ख़राब होता है तो एंटीबायोटिक खाते हैं, इन्फेक्शन हो गया तो एंटीबायोटिक खाते हैं, क्योंकि हम जितनी जल्दी हो सके ठीक होके काम पर जाना चाहते हैं। आजकल की डिमांड ज़माने की कुछ अलग हैं, लेकिन ज़्यादातर पेशेंट्स को नहीं पता होगा कि जब भी हम एंटीबायोटिक्स खाते हैं हमारे ब्लड शुगर लेवल शूट करते हैं, और ये प्रैक्टिकली हमने देखा है। और क्या होता है कि इंटरफेरेंस की जगह आपके जो ब्लड शुगर लेवल्स हैं वो बढ़ जाते हैं और उसको कंट्रोल करते हैं और वापस सेट होने में काफ़ी सारे दिन लग जाते हैं। तो चौकन्ने रहिए, अगर आप एंटीबायोटिक ले रहे हैं तो उसका ध्यान रखिए कि ब्लड शुगर लेवल्स कंट्रोल में रहें।
Doctor Gaurav, ऐसे बहुत से व्यूअर्स हैं जो आपसे बात करने के लिए उत्सुक हैं और उनमें से एक कॉलर काफ़ी लंबे समय से हमारे इंतजार कर रहे हैं।
जी
So let's take the call.
जी बिल्कुल बिल्कुल।
हेलो,
हेलो,
नमस्कार, आपका नाम और आप कहाँ रहते हैं?
डॉक्टर एस पी सिंह, मैं अम्बाला रहता हूँ।
डॉक्टर एसपी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते ही हैं, Doctor Gaurav Sharma आज हमारे साथ मौजूद हैं, तो आप डायरेक्टली उन्हीं से बात कीजिए। Go ahead.
सत्तर साल की मेरी उम्र है और तीस साल से मैं डायबिटिक हूँ, तीस थर्टी ईयर
सत्तर साल की उम्र है आपकी, तीस साल से,
30
से।
थर्टी years, मतलब कि टोटल वेटरन हैं आप इसमें।
years,
हाँ, और मुझे दो साल से Insulin ले रहा हूँ।
जी
बीस यूनिट से Insulin शुरू किया था,
जी जी जी।
तो तीन महीने में वो प्रोडक्ट आपका लिया मैंने, ट्रीटमेंट लिया, तो उससे मेरे Insulin क्या नाम Diabetes जो है कंट्रोल में आ गई है।
जी जी।
लगभग एक सौ डेढ़ सौ रहती है पीपी।
जी।
कभी आज मैंने चेक कराई तो चौरासी आई थी।
हम्म चौरासी आई थी, वो तो बिल्कुल परफेक्ट।
एक हाँ, एट्टी फोर।
जी।
वजन मेरा पचास किलो के करीब है, वजन बढ़ नहीं रहा वजन पचास।
ओहो, पचास किलो का ही वजन है आपका, तो यानी कि आपका काफ़ी Diabetes बढ़ी है, उसकी वजह से शायद आपका वेट लॉस हुआ है, जिसको हम कीटोन्स की फॉर्मेशन बोलते हैं।
हाँ हाँ, वेट लॉस।
जी
और ये ये मेरा लगभग दस साल से इसी तरह का है, पचास पचपन के बीच में रहता है, दस बारह साल।
अच्छा, तो आपका वेट काफ़ी कम है। एक चीज़ और बताइए कि आप जब Insulin लगा रहे हैं, लगा रहे थे पहले, ट्रीटमेंट शुरू होने से पहले, जो बारह और आठ यूनिट्स आपने बताया, तो आपके ब्लड शुगर लेवल्स कितने रहते थे उस समय?
हाँ, उस समय ढाई सौ तीन सौ ये थे।
ढाई सौ, तीन सौ, यानी कि आपको डेफिनेटली Insulin की डोजेज बढ़ानी चाहिए थी।
हाँ, और
आपने अपने डॉक्टर से बात नहीं करी थी उस समय क्या?
उस समय की थी, लेकिन वो कोई फर्क नहीं पड़ता था। ह्यूमन Insulin ले रहा था, नोवोमॉक्स।
जी, बट उसकी उसकी डोजेज बढ़ाने की ज़रूरत थी उस समय आपको। चलिए एनीवेज, अभी आप करीब डेढ़ सौ के आसपास पहुंचे और Insulin कितनी लगा रहे हैं आप अभी?
सुबह को छः यूनिट लेता हूँ, शाम को तीन या चार यूनिट लेता हूँ।
अच्छा अच्छा, तो छः और चार, करीब आधी हो गई आपकी Insulin, जो बीस पे थे अब अप्रॉक्सीमेटली दस पे पहुंच गए एवरेज अगर देखें तो।
हाँ हाँ,
और दो महीने में हुआ आपके साथ ये?
तीन महीने हो गए।
तीन महीने।
तीन महीने हो गए। बहुत अच्छी प्रोग्रेस है डॉक्टर सिंह, आपको तो शाबाशी दे रहा हूँ और बहुत अच्छी आपने रिजल्ट्स दिखाए हैं, इसको कंटिन्यू कीजिए।
हाँ।
कि दोस्तों, मेरे डियर पेशेंट्स, ध्यान रखिए, Diabetes एक प्रोग्रेसिव डिजीज़ है। डॉक्टर सिंह ने देखा है और वो जानते हैं कितना लाचार और एक आपको हेल्पलेस बना देता है डिजीज़, इसलिए जितनी जल्दी हो सके इसको अटैक कीजिए, इसको बढ़ने ना दें, क्योंकि एक बार ज़्यादा बढ़ जाता है तो संभालना बड़ा मुश्किल होता है। इसी तरीके से ज़बरदस्त करते रहिए। मैं आपको कहूँगा शाबाश and thank you very much.
आपकी thank you, take care,
Thank you thank you doctor
Phone करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद doctor Singh, thank you.
thank you.
thank you.
दोस्तों, मैं जानती हूँ कि आपके मन में भी कई सवाल उठ रहे होंगे, तो इन सवालों को केवल मन में मत रखिए, फ़ोन उठाइए और Doctor Gaurav Sharma से डायरेक्टली पूछिए कि क्या है Diabetes, कैसे छुटकारा पाएं। ये शो आपके लिए है। हमारा नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है और अगर आपने अभी ट्यून इन किया है और इस एपिसोड का कुछ हिस्सा आपसे मिस हो गया है तो डोंट वरी, ये एपिसोड फिर से एयर होगा तो इसका रिपीट टेलीकास्ट आप ज़रूर देख सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप ऑनलाइन जाके भी इन एपिसोड्स को व्यू कर सकते हैं। सर्च इंजन पे जाइए, Doctor Gaurav Sharma टाइप कीजिए और सारे एपिसोड्स स्पेशली आपके लिए अवेलेबल होंगे। चलिए इसी चर्चा को आगे जारी रखते हैं। डॉक्टर गौरव, अक्सर ये पाया जाता है कि हम हेल्दी खाना मानते हुए कुछ चीज़ों का सेवन रोज़ करते हैं। अ, पिछले एपिसोड में हमने बात की थी ब्राउन ब्रेड के बारे में, रोटी के बारे में, तो क्या ऐसे भी कुछ फूड प्रोडक्ट्स हैं जिन्हें खा के हम अपनी Diabetes पे असर डाल सकते हैं?
Well well, एक ऐसे फूड के बारे में मैं बात करना चाहूँगा आज, नहीं तो अदरवाइज़ बहुत लंबा टॉपिक छिड़ जाएगा, जो लोग समझते हैं कि काफ़ी हेल्दी होता है और हमने चेक किया है कि उससे ज़बरदस्त Insulin रिस्पॉन्स होता है और आपके ब्लड शुगर लेवल्स बढ़ते हैं। और वो लोग खासकर जो कि प्रोन है, जो कि Insulin रेजिस्टेंट हैं या फैमिली हिस्ट्री है या थोड़े मोटे हैं, वो इसको हेल्दी ब्रेकफास्ट और फूड समझ कर खाते हैं और अपनी ज़िंदगी के अंदर आग लगाते हैं। तो वो हैरान कर देगा कि उस फूड का नाम है कॉर्नफ्लेक्स।
कॉर्नफ्लेक्स।
कॉर्नफ्लेक्स जो कि भुट्टे से बनता है, जिसको हम कॉर्न कहते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि सबसे पहले कॉर्न इन इटसेल्फ का उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी हाई होता है, फिर उसको इतने फाइन पाउडर के अंदर बना देते हैं कि वो फाइन पाउडर जो है वो इमीडिएटली ब्लड शुगर लेवल्स को शूट करता है, इमीडिएटली शूट, मतलब कि आपके मैदे की तरह काम करता है वो। लेकिन उसके साथ साथ उसमें प्रॉब्लम है, उसको क्रिस्प बनाने के लिए एक और इंग्रेडिएंट यूज़ किया जाता है और ख़ासकर यूएस के जो प्रोडक्ट्स हैं उनके अंदर तो बहुत ज़बरदस्त क्वांटिटीज़ के अंदर यूज़ किया जाता है, जिसको हम कहते हैं high fructose corn syrup. Research ये बताती है कि हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप एक एक ऑफ कोर्स सस्ती चीज़ है जो कि बड़ी कन्वीनियंट है और कॉर्न्स को प्रेस कर करके उसमें से ये शुगरी पार्ट उसमें से एक्सट्रैक्ट किया जाता है चीनी की जगह।
Okay ओके।
और प्रॉब्लम क्या है कि वो हमारी बॉडी के अंदर Insulin रेजिस्टेंस और ज़्यादा बढ़ा देता है और पाया गया है कि चीनी से करीब दस गुना ज़्यादा डेंजरस है। तो इस तरह के अगर इंग्रेडिएंट को आप लेते हैं, और बचपन में अनफॉर्चुनेटली मैं भी अपनी इग्नोरेंस, अपनी आ, समझ की कमी की वजह से खाता था, और जब मेरे को समझ में आया कि सडनली मेरी बॉडी इतना फ़नी रिस्पॉन्ड क्यों करती है जब मैं कोई कॉर्नफ्लेक्स जैसी चीज़ खाता हूँ, और उसको ऑफ कोर्स कुछ लोग तो उसमें और चीनी डाल के खाते हैं, तो which is which is very very dangerous.
जी। जी। ji.
तो इन इटसेल्फ उसके अंदर बहुत ही सिंपल पाउडर फॉर्म के अंदर कॉर्न है जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई होता है, और साथ साथ अगर हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप के साथ मिला देते हैं वो एक डेंजरस कॉम्बिनेशन होती है।
जी।
तो अगर आप कॉर्नफ्लेक्स खा रहे हैं तो प्लीज़ दूर रहें। ज़्यादातर लोग जानते हैं कि मैदे से बनी चीज़ नहीं खानी चाहिए, बाज़ार के पैकेट का आटा नहीं लेना चाहिए, लेकिन कॉर्नफ्लेक्स एक बहुत ही छुपा हुआ या कि dangerous thing in disguise actually कह सकते हैं।
जी। डॉक्टर गौरव, ऐसे बहुत से व्यूअर्स हैं जो आपसे बात करने के लिए उत्सुक हैं और उनमें से एक कॉलर काफ़ी लंबे समय से हमारे इंतज़ार कर रहे हैं।
जी
So let's take the call.
जी बिल्कुल बिल्कुल।
हेलो,
हेलो,
नमस्कार, आपका नाम और आप कहाँ रहते हैं?
हम जमशेदपुर में रहते हैं। मेरा नाम इकबाल अंसारी है।
अंसारी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप जानते ही होंगे कि Doctor Gaurav Sharma आज हमारे बीच मौजूद हैं, तो आप डायरेक्टली उन्हीं से बात कीजिए। Go ahead.
Hello, हाँ अंसारी जी नमस्कार।
आदाब डॉक्टर साहब, नमस्कार।
जी, क्या मदद कर सकते हैं आपकी, बताइए।
नहीं, आपका ट्रीटमेंट जब से ले रहे हैं तब तो शुगर लेवल तो कंट्रोल में आ गया है। अभी तो लेवल पे चल रहा है एकदम बिल्कुल।
जी
फास्टिंग और पीपी सब ठीक नॉर्मल चलता है, मैंने हंड्रेड के अंदर में ही रहता है। थोड़ा
जी, पहले तो अंसारी जी मेरे को ये बताइए कि आपकी उम्र कितनी है?
मेरी उम्र सिक्सटी थ्री ईयर्स।
63 इयर्स। कब से Diabetes है आपको?
हमको दस साल से थी।
10 साल से। और ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले आपके लेवल्स क्या थे?
ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले फास्टिंग में करीब 150 160 रहता था और उसके बाद पीपी में करीब 200 के आसपास में।
अच्छा जी, 200 के आसपास। और आप कौन-कौन सी दवा खा रहे थे उस समय?
उस समय हम होम्योपैथ मेडिसिन खाते हैं।
होम्योपैथिक मेडिसिन खा रहे थे आप, आपने एलोपैथिक ट्रीटमेंट नहीं ली?
नहीं, एलोपैथिक ट्रीटमेंट से हम करीब तीन चार साल लिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इसलिए छोड़ करके होम्योपैथ से लेते थे।
तो
होम्योपैथ से मेरा कंट्रोल में था, लेकिन फिर अभी लास्टली फिर बढ़ गया था।
अच्छा, फिर बढ़ गया था। मेरे हिसाब से तो ये कंट्रोल नहीं है 160-200 ये, और खासकर आपकी 10 साल पुरानी Diabetes है तो आपको काफ़ी सचेत रहना चाहिए, होशियार रहना चाहिए। और आपने कितने समय तक ट्रीटमेंट लिया ये?
ये तो अभी हम मार्च से लेना शुरू किए हैं, मेरा मई से एकदम जो है ना नॉर्मल चल रहा है बिल्कुल।
अच्छा, तो आपने क्या, अच्छा आप तो और एलोपैथिक दवाई ले ही नहीं रहे, अभी क्या आप होम्योपैथी भी ले रहे हैं साथ साथ इसके?
नहीं, अब कुछ नहीं, कोई दवा नहीं लेते, सिर्फ इसी, इसी पर है।
कुछ नहीं ले रहे। फैंटास्टिक, ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं आपके कि आपको लेवल 100 पर आ गया ना। आप चाहें तो आप एक एक कैप्सूल भी कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आपकी काफ़ी कंट्रोल्ड है।
नहीं, एक कैप्सूल एक महीने से तो एक कैप्सूल पे ही है।
अच्छा, एक कैप्सूल ही ले रहे हैं सिर्फ आप?
हाँ, एक महीने से एक कैप्सूल पे है, लेकिन वही नॉर्मल चल रहा है।
वेरी गुड, फैंटास्टिक, ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ आपने दी मिस्टर अंसारी। तो ये बढ़िया काम करते रहिए और जो Health आपको मिली उसको यूटिलाइज करें, अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं, सक्सेसफुल हों प्रोफेशनली। हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you.
Thank you so much for calling us.
Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Thank.
दोस्तों, हमारा ये शो आपके लिए ख़ास बनाया गया है। हम चाहते हैं कि Diabetes की अवेयरनेस आप तक पहुंचे। हम चाहते हैं कि आप Doctor Gaurav Sharma के बताए उपाय, उनका ट्रीटमेंट अपने जीवन में अपनाएं ताकि आप Diabetes को रिवर्स कर पाएँ। अगर आपको Diabetes है और आप चाहते हैं कि आप आज डायरेक्टली डॉक्टर गौरव से बात करें तो यही आपका चांस है। हमारा नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है। समय ना गंवाएं और अभी हमें कॉल कीजिए।
Doctor Gaurav, अभी हमने बात की अंसारी जी से, उन्होंने एलोपैथी ट्राई किया, तीन चार साल फ़र्क नहीं महसूस हुआ, होम्योपैथी पे काफ़ी टाइम से थे, फ़र्क नहीं हुआ, पर अलग अलग ब्रांचेस ऑफ मेडिसिन ट्राई करते करते काफ़ी समय वेस्ट हो जाता है।
एब्सोल्युटली, बट कहूँगा कि ईश्वर का शुक्र है कि बचे रहे, इतने ज़्यादा डेंजरस जोन में नहीं पहुँचे और इनको फटाफट रिजल्ट्स मिले और सिर्फ एक कैप्सूल की मेंटेनेंस पे चल रहे हैं।
जी।
This is amazing, this is great news for me. तो
पर जब हम बात करते हैं रिवर्सल ऑफ Diabetes के बारे में, तो ये जो ट्रीटमेंट है, ये जो पद्धति है, इसमें ऐसे क्या इंग्रेडिएंट्स हैं जो इतनी भयानक बीमारी रिवर्स हो सकती है?
जी, हम्म हम्म Diabetes एक Lifestyle डिजीज़ है, तो उसको Lifestyle मॉडिफिकेशन के साथ चलना पड़ेगा।
जी।
इसलिए बार बार हम एम्फेसाइज करते हैं कि आप इन न्यूट्रिएंट्स के अलावा जो आपके Insulin को सेंसिटाइज करता है, उसके अलावा हमने बात करी कि आपके पैनक्रियास और पूरे शरीर में जो इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन आती है उसको कम करता है, और साथ साथ आपके जो शुगर जो अगर फूड में जा रहे हैं, अगर रोटी खाते हैं तो उसकी एब्जॉर्प्शन के अंदर, आंतों के अंदर, इंटेस्टाइन्स के अंदर भी कमी लाता है, जिसको हम अल्फा ग्लाइकोसिडेज इनहिबिशन पाथवे कहते हैं, तो उसमें भी फ़र्क लाता है।
ओके। हम्म। जी।
लेकिन एक्सरसाइज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, डाइट जो कि सही खाना खाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्लड शुगर मॉनिटरिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट, सो that आपको पता रहे 9 से 10।
Doctor Gaurav, आपको यहाँ इंटरप्ट करना चाहूँगी क्योंकि हमारे कॉलर, एक व्यूअर आपसे बात करने के लिए बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं।
जी जी बिल्कुल।
हेलो।
हाँ जी, हेलो।
जी नमस्कार, आपका नाम और आप कहाँ रहती हैं?
जी, मैं कानपुर से रेनू वाजपेयी बोल रही हूँ।
रेनू जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप जानते ही होंगे कि Doctor Gaurav Sharma आज हमारे बीच मौजूद हैं, तो अगर आप उनसे कुछ कहना चाहती हैं, कुछ शेयर करना चाहती हैं या Diabetes से रिलेटेड कोई सवाल है आपका, तो यही आपका मौका है।
हाँ जी।
प्लीज़ उनसे बात कीजिए।
हेलो जी रेनू जी,
हाँ हेलो। हाँ डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
छः महीने से आपका ट्रीटमेंट चल रहा है मेरा।
जी
पहले तो मेरा सेवन पॉइंट फाइव या ऐसे आता था तीन महीने वाला, लेकिन जब से आपका ट्रीटमेंट शुरू हुआ है तो मेरा सिक्स पॉइंट फोर या सिक्स पॉइंट टू आता है तीन महीने वाला।
जी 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 very good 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 very good.
जी, और बस थोड़ा मुझे ये पूछना था, बाकी सब ठीक है, मतलब फास्टिंग थोड़ी ज़्यादा आती है मेरी, वो डेढ़ सौ के आसपास मेरा पीपी रहता है।
अच्छा, तो आप अच्छा, और फास्टिंग कितना रहता है आपका?
हाँ, फास्टिंग वही कभी एक सौ बीस या पच्चीस, मतलब तीन महीने वाला तो मेरा रेगुलर हम कराते हैं वो सही आ रहा है, लेकिन ये जो पीपी और फास्टिंग है ये थोड़ा से।
पॉइंट उस हम्म हम्म रेनू जी, सबसे पहले मुझे बताइए आपकी उम्र कितनी है?
मेरी फोर्टी सिक्स।
46। और कितने समय से Diabetes है आपको?
जी, सात साल हो गया।
7 साल हो गए। और जब आपने ट्रीटमेंट शुरू करी थी
मैंने मेडिसिन नहीं लिया, बस आपका जब देखा था मैंने, और जब मेरा को बहुत ज़्यादा आ रहा था मेरा, तो मैंने आपकी वो छः महीने से ये मेडिसिन शुरू की है।
हम्म तो कितना आ रहा था उस समय, वही मैं जानना चाहता हूँ।
जब मेडिसिन नहीं ले रहे थे हम, जब शुरू हुआ है हमको, शुरुआत जब हमको पता चला है तो मेरी ढाई सौ निकली थी शुगर।
अच्छा।
उसके बाद फिर मैंने योगा और अपना डाइट से कंट्रोल किया और वॉक और इससे काफी कंट्रोल किया, मेरा वेट भी बहुत लूज हुआ।
और अभी हम्म जी जी जी।
एक चीज आपसे और पूछनी थी, जैसे मुझे वीकनेस रहती है तो मुझे लगता है क्या मुझे कैल्शियम की जरूरत है?
कैल्शियम की बात है, उससे एनर्जी नहीं मिलती है, उसको सिर्फ बोन Health के लिए माना जाता है, लेकिन वो भी एक सही चीज़ नहीं है। रिसर्च ये बता रही है कि वो आर्टरीज की कैल्सिफिकेशन करता है, कि इसलिए कैल्शियम का एक्स्ट्रा सप्लीमेंटेशन एक समझदारी नहीं है, और खासकर ज़्यादा डोजेज के अंदर। इसके लिए आप विटामिन डी थ्री को इंट्रोड्यूस करें, जो कि आपको डाइट प्लान के साथ हम मेंशन करके भेजते हैं कि विटामिन डी थ्री को इंट्रोड्यूस करें, और ऑफ कोर्स फ्यूचर के अंदर विटामिन के टू का बहुत इंपॉर्टेंट।
जी। डॉक्टर साहब एक चीज और पूछनी थी, मुझे बीच में अर्थराइटिस की थोड़ी शिकायत हुई थी, क्या ये जो दूसरी आपकी मेडिसिन है क्या वो हम ले सकते हैं अर्थराइटिस वाली?
बिल्कुल ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। आप हमारी आर्थराइटिस वाली ट्रीटमेंट लीजिए, उसमें भी सैकड़ों लोगों को फ़ायदा हो रहा है, लोग बहुत एक्साइटेड हैं।
हाँ, मैं रेगुलर हम लोग देखते हैं डॉक्टर साहब, यहाँ हम यहाँ कानपुर आईआईटी में है मेरे हस्बैंड, तो हम लोग यहीं पे हैं, तो हम लोग हम रेगुलर आपका प्रोग्राम देखते हैं, ये भी देखते हैं और वो वाला भी देखते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। जी,
Thank you so much for calling us.
Thank you.
Doctor Gaurav, आपसे बात करने के बाद मुझे इस बात पे यकीन हो गया है कि नथिंग इज़ इम्पॉसिबल। अगर कॉन्फिडेंस हो, करने की इच्छा हो, आगे बढ़ने की इच्छा हो, तो दुनिया हमारे कदमों में है।
एब्सोल्युटली अंकिता, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आपको भी विश्वास हो गया है कि नथिंग इज इम्पॉसिबल, और मैं चाहता हूं कि हमारे व्यूअर्स को भी विश्वास हो जाए कि नथिंग इज इम्पॉसिबल। सिर्फ धैर्य, पेशेंस, फोकस, डिटर्मिनेशन और बिलीफ की जरूरत है, then nothing is impossible.
हमारे स्टूडियो में आने के लिए, अपना इतना कीमती समय हमें देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you very much Ankita for having me here.
Thank you so much. दोस्तों, आज हमने जाना कि नथिंग इज इम्पॉसिबल। Diabetes शायद एक बड़ी बीमारी हो सकती है, लेकिन उसे रिवर्स करना, उसे कंट्रोल करना इम्पॉसिबल नहीं है। अगर आप जानना चाहते हैं कि Diabetes के क्या उपाय हैं, क्या उपचार हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा पता है।
Doctor G wellness, Holy Angels Hospital, community centre, Basant Lok, behind Vasant Continental Hotel, Vasant Vihar, New Delhi 110057। हमारा ईमेल आईडी है info at D R G wellness dot in, D R G wellness at Gmail dot com. हमारा फ़ोन नंबर है zero one one four one seven seven four one seven seven. हमारा मोबाइल नंबर है zero nine seven one one triple seven two five four and zero nine seven one one triple seven two five nine. अगर आप डायबिट प्लस लेना चाहते हैं तो हम आपको यहाँ पर बता दें कि Doctor Gaurav Sharma की पूरी टीम आपकी इसमें मदद करेगी और साथ ही आपको मिलेगा diabetic diet plan, diabetic recipes, diabetic exercise plan and consultation on telephone with a dietitian, बिल्कुल फ्री।
तो आज ही आप डायबिट प्लस मंगा सकते हैं और एक बेहतर जिंदगी पा सकते हैं।
दोस्तों, समय की कमी है, इसलिए अब मुझे आपसे इजाज़त लेनी होगी, लेकिन जाने के पहले एक वादा करती हूँ कि अगले एपिसोड में और भी प्रेशियस नॉलेज के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए टेक केयर, कीप स्माइलिंग, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।